अगर मेरा Darakaraka मंगल कुंभ राशि में आठवें भाव में है तो मैं किस तरह का साथी आकर्षित करूंगा? अगर मंगल आपका Darakaraka है और यह कुंभ राशि में आठवें भाव में है तो उम्मीद करें कि आपका साथी तीव्र, भावुक और रहस्यमय होगा। Darakaraka के रूप में मंगल एक मजबूत व्यक्तित्व वाले साथी को दर्शाता है, जो चुनौतियों का सामना करने के लिए साहसी और निडर है। जब यह आठवें भाव में होता है तो यह उनके चुंबकीय आभा को तीव्र करता है, लेकिन जटिलता की एक परत भी जोड़ता है। वे बहुत निजी हो सकते हैं, रहस्यवाद में रुचि रखते हैं, या आपके जीवन पर एक परिवर्तनकारी प्रभाव डाल सकते हैं। कुंभ राशि के साथ ये साथी अपने तरीकों में अपरंपरागत हो सकता है, संभवतः भविष्य के विचारों, प्रौद्योगिकी या सामाजिक कारणों से आकर्षित हो सकता है। वे कभी-कभी अलग-थलग लग सकते हैं, फिर भी प्रतिबद्ध होने के बाद बेहद वफादार होते हैं। ये संयोजन गहरे भावनात्मक परिवर्तन, साझा संसाधनों और संभवतः आध्यात्मिकता या उपचार की यात्रा से भरा रिश्ता लाता है। ऐसी साझेदारी हमेशा आसान नहीं हो सकती है, लेकिन यह आप दोनों को विकास की ओर ले जाएगी, सीमाओं को लांघेगी और जीवन को बहुत गहराई से समझेगी। कृपया अधिक जानकारी के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब करें।